सो गाइस नमस्ते everyone, Brajesh Chauhan here. You know guys, आज हम बात करने वाले हैं XVG यानी कि Verge क्रिप्टो करेंसी के बारे में, जो कि आपको इसमें जानने को मिलेगा कि कैसा उसका आने वाले टाइम में Price Prediction रहेगा और फंडामेंटली क्या उसका बेसिकली अपडेट क्या है और उसका न्यूज़ क्या है। और जिस तरह से अभी जो प्राइस में पंप आया है, मेजर पंप, ठीक है, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं और आने वाले टाइम में वो कितना पंप करेगा या फिर वहाँ से डंप करेगा, तो टेक्निकली भी हम समझ समझने वाले हैं, ठीक है। तो अच्छे से ये वीडियो देखना तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो क्रिप्टो करेंसी है उसका क्या नेक्स्ट मूव हो सकता है, ठीक है। तो गाइज अभी जो Verge यानी कि XVG करके ये जो क्रिप्टो करेंसी है उसकी प्राइस 150% से भी ऊपर यहाँ पे पंप किया है लास्ट 24 आवर में, ठीक है। आपने बोला होगा यार पहले you know video बना देना चाहिए था ना, तभी you know हम अच्छे से ट्रेड लेके अच्छे से यहाँ पे ये जो पंप हुआ है उसका बेनिफिट लेते हैं। बट देखो गाइज होता क्या है ना, ये जो पंप होता है वो सडन होता है और उसमें हमको भी टाइम पीरियड नहीं मिल जाता ये पर्टिकुलर वीडियो बनाने का, ठीक है। बट मेक श्योर आने वाले टाइम में ऐसी कुछ चीज़ें होगी तो उसमें एडवांस हम you know video बना देंगे। बट ये जो बेसिकली क्रिप्टो करेंसी है XVG, जो कि 2014 में आ, उसका लॉन्च हुआ था और उसका पहले नाम था DogeCoinDark करके ऐसा नाम था, DogeCoinDark, और उसका 2016 में रीब्रांडिंग हुआ और अभी उसका जो नाम है XVG यानी कि Verge करके, ठीक है। और ये अपने आप में ही क्रिप्टो करेंसी है, ये अपने ये जो क्रिप्टो करेंसी है उसको ही एज अ पेमेंट यूज़ करते हैं, ठीक है। उसका हम थोड़ा ऑफिशियल देखो प्राइस और प्राइस सप्लाई के बारे में तो चलो ठीक है, वो आप अपनी तरह के अपनी तरह से आप देख सकते हो, बट उसका जो बेसिक चीज़ है, ठीक है, कि क्या है Verge और इसका यूज़ केस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि Verge क्रिप्टो करेंसी है ना, वो अपने आप को एक digital currency ही बोल रही है और वो एवरी डे यूज़ करने के लिए उन्होंने बनाया है। It's improve open the original Bitcoin blockchain and aims to fulfill its initial purpose of providing individual and businesses. मतलब आप इंडिविजुअली भी ये Verge का ये जो बेसिकली ये क्रिप्टो करेंसी यूज़ कर सकते हो एंड ट्रांजेक्शन के लिए, और ये काफ़ी डिसेंट्रलाइज भी है, ये एज वो बोल रहे हैं। Our mission is to empower people around the world by bringing blockchain transaction into everyday life. मतलब उनका जो मिशन है ना गाइस, ये बेसिकली उनका क्रिप्टो करेंसी का जो विजन है कि भाई Verge को लोग यूज़ करें एज ए इंडिविजुअल और एज अ बिजनेस ओनर, और उसमें जो ट्रांजेक्शन होता है पेमेंट का वो as a crypto currency Verge को यूज़ करें, यानी कि XVG को यूज़ करें, ठीक है। और Verge का जो क्रिएट हुआ था मतलब 2014 में हुआ था, जैसे मैंने बोला, उसका नाम था DogeCoinDark, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पे सारे फंडामेंटली हम यहाँ पे देख सकते हो। और बहुत सारी और भी चीज़ें, मतलब अभी जो प्राइस में जो पंप आया उसके पीछे रीजन में मैं आपको बताऊँ ना, तो third annual fuel by Verge performance cup, तो यहाँ पे जो max M X for life fuel जो परफॉर्मेंस कप है जो आने वाले टाइम में यानी कि 8 और 9 जुलाई आने वाला है, ठीक है। तो उसका आने वाले टाइम में ये जो मोटरसाइकिल एसोसिएशन जो you know आपको आपने आपने देखा होगा, तो ये जो कप में ये ऑलरेडी पार्टिसिपेट है और जिसकी वजह से इस, इसके प्राइस में यहाँ पे हलचल दिखने को मिल रही है, ठीक है। जिस तरह से ये थर्ड एनुअल फ्यूअल जो Verge परफॉर्मेंस कप जो है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे Verge में कहीं ना कहीं प्राइस में यहाँ पे पंप देखने को मिल रहा है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे हम थोड़ा आ, ये उसका ट्विटर हैंडल की हम बात करें तो ट्विटर हैंडल पे आप देख सकते हो तीन लाख से ज़्यादा उसके फॉलोअर्स है और यहाँ पे कहीं ना कहीं वो छोटी मोटी अपडेट यहाँ पे आपको Verge के ट्विटर हैंडल पे भी देखने को मिल सकती है। Verge यहाँ पे आप देख सकते हो I S O two hundred twenty two कोमो इन, मतलब ये लैंग्वेज ही कुछ अलग ही है, ठीक है, आप देख सकते हो। बाकी यहाँ पे और भी चीज़ें हैं, यहाँ पे आप नीचे जाओगे स्क्रॉल करोगे तो Verge के बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। मतलब ये कहीं ना कहीं छोटी मोटी अपडेट्स यहाँ पे डालते रहते हैं और उसका वॉलेट्स का भी अपडेट यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपडेट है, बट अल्टीमेटली हम थोड़ा टेक्निकली देखें ना तो हमको ये आइडिया आ जाएगा कि Verge में आपको करना क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ऑलरेडी ये मेरे खुद के एनालिसिस के लिए मैंने जो ये जो टेक्निकल एनालिसिस जो मैंने किया है उस हिसाब से यहाँ पे देखें तो मे बी यहाँ पे पॉसिबिलिटी था कि ये वाला जो ब्रेकआउट होके पंप करने वाला था, ठीक है। तो ऐसा पंप भी किया और कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर रहा था, उसके बाद वापस से यहाँ पे पंप लिया है, ठीक है। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हो, मतलब with in three twenty four hour में मतलब देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि कितना पंप लिया है, राइट। तो यहाँ पे देखोगे आप लास्ट टू डेज में ही मतलब फोर हंड्रेड परसेंट का यहाँ पे पंप देखने को मिल रहा है, ठीक है, Verge में, राइट। और ट्वेंटी फोर आवर में डेढ़ सौ परसेंट के आसपास हमने जैसे देखा, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अभी क्या है ना गाइस, एक्चुअली देखा जाए तो अभी पोटेंशियल और भी है कि और ऊपर जाए, बट मैं अभी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप अभी Verge में इन्वेस्ट करो। डेफिनेटली वो रिकरेक्शन करेगा और यहाँ से ये जो आप ग्रीन लाइन देख रहे हो ना, वो ग्रीन लाइन से मे बी उससे पहले वो वापस से थोड़ा रिकरेक्शन करो और ये आपको zero point double zero three five या थ्री फोर के आसपास देखने को मिल रहा है, यानी कि ये वाला जोन में, ठीक है, ये वाले जोन में आपको Verge देखने को मिलता है ना, तब आपकी अच्छी सी बाइंग जोन यहाँ पे बन सकती है। बट यहाँ पे बाई करना काफ़ी रिस्की रहेगा। आप चाहते हो रिस्क लेना तो you know you can take your risk, but कहने का मतलब है मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। अभी आपको वापस से थोड़ा रिकरेक्शन होने दो, ये ऐसा ही पंप करता नहीं जाएगा, थोड़ा सा नीचे आएगा, तब आप you know अच्छे से यहाँ पे ट्रेड ले पाओगे। बाकी ये तो मेरे को लगता है कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन फाइव का जो टारगेट है वो आराम से वो अचीव कर सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है Verge के लिए, राइट। क्योंकि अभी आपको आठ या नौ तारीख को भी एक पंप देखने को मिल सकता है, क्योंकि जिस तरह से उसकी जो इवेंट्स वगैरह है परफॉर्मेंस कप की, उस हिसाब से Verge में आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं पंप देखने को मिल सकता है। बट ये था फंडामेंटली थोड़ा बहुत जो अपडेट है Verge का और जिस तरह से टेक्निकल चार्ट यहाँ पे हमको जो दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि जनरली क्या होता है ना, ये वाला जो जोन होता है ना, उसमें जब ब्रेकआउट आता है ना तो काफ़ी अच्छा सा पंप देखने को मिल सकता है, मिलता है और वो हमने देखा है, ठीक है। जैसे मैंने बताया उस तरीके से जो आप ट्रेड लोगे और Verge को, Verge की जो प्राइस है उसका एनालिसिस करोगे तो आपको काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है, ठीक है। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, होप आप समझ गए होंगे कि Verge में किस तरह से आपको ट्रेड लेना है। बाकी Verge में काफ़ी अच्छा सा पोटेंशियल जो है वो यहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है, राइट। क्योंकि ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर के आसपास का उसका ऑल टाइम हाई है जो अभी, और ऑल टाइम हाई से तो काफ़ी दूर भी है, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने बोला इस तरह से आप देख सकते हो, राइट। और कोई भी अदर क्रिप्टो करेंसी के बारे में या कॉइन के बारे में जानना चाहते हो तो नीचे आप कमेंट कर सकते हो। Thank you so much.